Shark Tank वाला विज्ञापन। जी हाँ दोस्तों, shark Tank नाम का एक प्रोग्राम आपने काफ़ी पसंद किया होगा और इसकी चर्चा भी बहुत रहती है social media में। इससे मिलता जुलता एक विज्ञापन BJP ने जारी किया है। न केवल इस विज्ञापन की मैं बात करने वाली हूँ दोस्तों, बल्कि मैं एक ऐसे परसेप्शन की भी बात करने वाली हूँ जिसमें BJP बहुत पिछड़ रही है। वो BJP जो एक तरह से मार्केटिंग की और स्ट्रैटेजी बनाने की, अपनी बात लोगों तक पहुंचाने की मास्टर माना माना जाता था, जिसको आप 2014 का चुनाव ले लीजिए, 19 का चुनाव ले लीजिए, मतलब जिस तरह से BJP ने एड कैंपेन चलाए, चाहे वो चाय पे चर्चा जैसा बेहद ही ज़्यादा पॉपुलर लोगों ने हाथों हाथ लिया modi जी का चुनावी कैंपेन, इसके अलावा 2019 का मैं भी चौकीदार वाला चुनावी कैंपेन लोगों ने हाथों हाथ लिया। लेकिन लगातार चाहे BJP कह लो या BJP की IT cell कह लो या BJP की टीम कह लो, लगातार उसकी तरफ से जो एड कैंपेन्स आ रहे हैं ना, वो एक ही और इशारा कर रहे हैं कि इस बार BJP के एड कैंपेन्स में एक वो चमक नहीं दिख रही है और पूरा का पूरा फोकस BJP के एड कैंपेन्स में केवल और केवल विपक्षियों का। दोस्तों अभी मैं आपको दिखाती हूँ, BJP ने अभी कुछ देर पहले BJP के ऑफिशियल एक्स हैंडल से ये एड कैंपेन शेयर किया गया है। इसमें shark Tank नाम का एक बहुत पॉपुलर show जिसे आप लोगों ने काफ़ी पसंद किया है, उससे मिलता जुलता एक सेटअप बनाया गया जिसमें जजेस बिठाए गए हैं जिन्हें आप शार्क्स कहते हैं, और लोग आते हैं अपना बिजनेस प्रपोजल उन शार्क्स के आगे रखते हैं। उसके बाद शार्क्स उन बिजनेस प्रपोजल्स को सुनकर उनके उनके दिमाग में क्या ऑफर होता है वो ऑफर वो शार्क्स उन लोगों को देते हैं। तो कुछ इसी तरह से विपक्षी नेताओं को यहाँ पर दिखाया गया है जिसमें राहुल गांधी हैं, सोनिया गांधी हैं, मल्लिकार्जुन खड़गे हैं, इसके अलावा तेजस्वी यादव जिनको लेकर नौकरी को लेकर बहुत ही एक, एक टिप्पणी की गई है उनके उनके लिए। इसके अलावा यहाँ पर दूसरे विपक्षी नेताओं को दिखाया गया है जिसमें बताया गया कि कैसे इंडी अलायंस के भ्रष्टाचारी घोषणा पत्र में केवल चूना लगाने की दिलचस्पी रखते हैं और शार्क्स उस चूना लगाने वाले कामकाज को पहचान जाते हैं। लेकिन इस पूरे के पूरे एड में अगर आप ध्यान दें दोस्तों, तो केवल और केवल जो एजेंडा था ना वो विपक्ष के घोषणा पत्र का था। आपके घोषणा पत्र में ये है तो आप पैसा कहाँ से लाएंगे, आपके घोषणा पत्र में ये है तो आपकी फंडिंग कहाँ से होगी, रेवेन्यू कहाँ से आएगा। बेसिकली एग्जैक्टली वही बात जो लगातार pm modi अपनी रैलियों में कर रहे हैं। मतलब pm modi अपनी रैलियों में भी घोषणा पत्र, कांग्रेस के घोषणा पत्र का जिक्र कर रहे हैं और इस एड में भी BJP विपक्षियों का तो मजाक उड़ा ही रही है जो इससे पहले भी उड़ा चुकी है वो, लेकिन इस एड में भी पूरा का पूरा फोकस कांग्रेस के घोषणा पत्र पर ही है। इसके अलावा दोस्तों ऐसा ही एड कुछ वक्त पहले BJP ने दुल्हन वाला जारी किया था, याद है ना आपको? लोगों ने आलोचना की थी कि शादी जैसे पवित्र बंधन का इस तरह से एड में क्यों मखौल उड़ा रही है BJP, और BJP के पास अपने बताने के लिए बातें कम है क्या? मतलब 10 साल जिसने सरकार चलाई है उसको तो ये बताना चाहिए कि उसने क्या-क्या किया है, इस पर भी एक फनी एड बनाया जा सकता था, लेकिन पूरा फोकस विपक्षियों का जिस तरह से मजाक उड़ाने में है वो लोगों को भा भी नहीं रहा है। दोस्तों इस एड के नीचे वैसे modi जी के बहुत सारे फैंस हैं, modi जी के बहुत सारे समर्थक, BJP के बहुत सारे समर्थक जिन्होंने तारीफ भी की इस एड की, लेकिन कुछ लोगों ने इसकी आलोचना भी की। जैसे भारत नाम के यूजर ने लिखा, मजा नहीं आया पोपा। इसके अलावा किंग यादव ने लिखा, कितना भी खर्च कर लें, दो मिनट या पांच मिनट का झूठा वीडियो बना लो, लेकिन ये वीडियो ही अंतिम सत्य है। कांग्रेस का कुछ सेकंड का वीडियो यहाँ पर शेयर किया गया है, जो कि कांग्रेस के छोटे छोटे कैप्सूल्स, BJP के वीडियो के जवाब में कांग्रेस ने इस बीच कुछ कुछ सेकंड के कैप्सूल्स शेयर किए हैं, जिसको लेकर social media में इसको लेकर भी अलग अलग तरह की प्रतिक्रिया है। इसके अलावा हशीम नाम के एक यूजर ने लिखा, ये सच्चाई सब BJP की है, BJP ने अपनी सच्चाई खुद बता दी, दस साल से जनता को चूना ही लगा रहे हैं modi जी, दो करोड़ रोजगार की बात, जुमला, ये सब चूना ही लगाया ना। हालांकि जैसे मैंने कहा कि बहुत से लोगों ने इसमें तारीफ भी की है, लेकिन उतनी चर्चा जिस तरह से BJP के एड कैंपेन्स की हुआ करती थी ना एक ज़माने में, BJP का कोई एड कैंपेन आता था वो टीवी पे छा जाता था, social media पे छा जाता था, लोग उसे शेयर करते थे, उस तरह का बज़ इस बार क्रिएट नहीं हो पा रहा, उस तरह का करंट इस बार क्रिएट नहीं हो पा रहा है। ना तो वो करंट modi जी की रैलियों में दिख रहा है और ना ही BJP के एड कैंपेन्स में और नो ही, ना ही लोगों की प्रतिक्रिया में। आपको क्या लगता है दोस्तों, वो करंट क्यों मिसिंग है BJP के विज्ञापनों में, एड कैंपेन्स में? कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और जितना हो सके दोस्तों चैनल को शेयर करें, सब्सक्राइब करें और thanks और ज्वाइन के ऑप्शन से अगर आप चाहें तो कुछ आर्थिक मदद भी चैनल की कर सकते हैं।